Hello friends, welcome you online BA classes. This video is very important for BA 3rd semester Hindi literature के मित्रों। यदि आपने हिंदी लिटरेचर सब्जेक्ट को लिया हुआ है, हिंदी साहित्य आप पढ़ रहे हैं, तो आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो ये बनेगा। आज मैं आपको हिंदी गद्य से संबंधित क्वेश्चन दे रहा हूं, जो कि Long answer type question के रूप में आपको मिलेगा। आपको जो प्रश्न पत्र दिया जाता है उसमें 3 कैटेगरीज के क्वेश्चंस होते हैं मित्रों, जिसमें कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अति लघुत्तरीय प्रश्न करने होते हैं और उसके पश्चात आपको लघुत्तरीय प्रश्न करना होता है और लास्ट में आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करने होते हैं, जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं। तो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चंस के विषय में समझ लें। दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न होते हैं आपके, ये 4 दिए जाते हैं ऑप्शन के रूप में, जिसमें केवल आपको 2 ही क्वेश्चंस करने होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन जो है 10 मार्क्स के होते हैं, 10 नंबर के होते हैं और इसे हमें लगभग 500 शब्दों में लिखना होता है मित्रों, जो कि आपके लिए एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के रूप में होता है। तो इसलिए हम बताना उचित समझेंगे आज इस वीडियो के अंतर्गत आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के रूप में एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूं। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर देंगे मित्रों, तथा कमेंट के रूप में आप हम तक अपनी प्रतिक्रिया को प्रेषित करेंगे, जिससे कि मैं आपको आपके अनुसार वीडियो को उपलब्ध करा पाऊँ। तो online ba classes में मैं आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो दे रहा हूं, आप इस प्रश्न को देखेंगे मित्रों। इसमें पूछा जा रहा है उपन्यास और कहानी का अंतर स्पष्ट कीजिए। What is difference between novel and story. तो पूरी तरह से आप समझ लें मित्रों, जो उपन्यास होता है, उपन्यास और जो कहानी होती है उसके अंतर को हमें बताना है। इस प्रकार की क्वेश्चंस आपसे किया जा रहा है, पूरी तरह से आप इसको समझेंगे। उपन्यास जो होता है, ये उपन्यास को हम कहानी से जब जोड़ते हैं तो उसमें क्या अंतर मिलेगा आपको, इसी बात को इसमें बताया गया है क्वेश्चन में। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों, प्रायः सभी यूनिवर्सिटियों में कंटिन्यूअसली पूछा जाता है और बच्चे इसको लिखते हैं या लिख पाते हैं सही ढंग से तो उनको पूरे के पूरे नंबर मिल जाते हैं। तो आप देखेंगे मित्रों, यहाँ पर जो समाधान के रूप में मैंने आपको क्वेश्चंस के आंसर को दिया हूं यहाँ पर, तो देखेंगे महाभाष्य के अनुसार, यानी महाभाष्य के अनुसार जो है ये बताया गया है कि उपन्यास का अर्थ होता है वचन की उपस्थिति करना, यानी वचन की उपस्थिति करना। वचन का मतलब होता है जो हम बोलते हैं, जो हम कहते हैं, जो हम अपने विचार को रखते हैं, उसकी उपस्थिति बताता है क्या, उपन्यास। जब उपन्यास लिखा जाता है मित्रों तो उसमें ये होता है कि जो पाठक होता है वो उसको पढ़ते जाता है, जाता है, उसको पढ़ने की उत्कंठा उसकी बढ़ती चली जाती है कि आगे हमको क्या घटना मिलेगी। यह बात यहाँ पर वचन की उपस्थिति करना, जो बातें कही जाती हैं उसको एक उपस्थिति प्रेजेंटेशंस के रूप में उसको व्यक्त किया जाता है। तो ये उपन्यास की स्थिति होती है जो लिखा जाता है कि उसमें हम जब पाठक के रूप में उसको पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमको कुछ ऐसी दृश्य दिखाई पड़ रहे हैं जिसको हम पूरी तरह से देख रहे हैं। एक चित्रात्मक मतलब शब्द हमारे पास होते हैं, चित्रात्मक जो है ढंग से हम उसको पढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिएगा, उपन्यास और कहानी दोनों की जड़ एक है। आप ये समझेंगे जो उपन्यास होता है और जो कहानी होती है दोनों की जड़ लगभग एक ही होती है। उपन्यासकार कहानी भी लिखता है और कहानीकार उपन्यास भी। ऐसी कोई बात नहीं मित्रों कि जो कहानी लिखता हो उपन्यास ना लिखता हो, जो उपन्यास लिखता हो कहानी ना लिखता हो। जो भी लेखक हुए हैं वो उपन्यास भी लिखते हैं और कहानी को भी लिखते हैं, उसके लिखने में भी सक्षम होते हैं। दोनों की जड़ एक ही है, चाहे वो उपन्यास हो चाहे वो कहानी हो। हमें इस तरह से समझना है। आगे देखिए मित्रों, उपन्यासकार कहानी भी लिखता है और कहानीकार उपन्यास भी लिखता है। ये तथ्य आपको समझ में आ गया होगा। उपन्यास का आकार विस्तृत होता है, ये हमें जानना है। जो उपन्यास होता है उसका जो आकार होता है वो कैसा होता है, विस्तृत होता है मित्रों। जबकि कहानी का आकार जो है वो सीमित होता है। यानी कि उपन्यास का आकार विस्तृत मिलेगा आपको, परंतु कहानी का आकार क्या होगा, वो सीमित ढंग से आपको मिलेगा। आगे देखेंगे, उपन्यास में कई पात्र और घटनाओं का समाहित किया जाता है। यानी जो उपन्यास होता है उसमें कई पात्र और घटना जो है मिलते हैं, आपको समाहित दिखाई पड़ते हैं। किंतु कहानी का वर्ण विषय एवं पात्र सीमित होता है। इसका जो वर्ण विषय होता है, जो वर्ण विषय बताया जाता है मित्रों, और इसका जो पात्र होता है विषय वस्तु, यानी वर्ण विषय वस्तु एवं पात्र, इसके जो होते हैं वो सीमित रूप से बताए जाते हैं। किसमें, कहानी में। शिल्प संबंधी भिन्नताएं ही उपन्यास और कहानी का अंतर स्पष्ट कर पाती हैं। शिल्प का मतलब होता है जो लिखते हैं, जो जिस भाव के साथ हम उसको लिखते हैं, उसकी स्टोरी जो जैसे जैसे बनती है मित्रों, तो उस कलात्मक ढंग से, यानी कि जो लेखन कला होती है, लेखन शैली होती है, तो शिल्प संबंधी भिन्नताएं ही उपन्यास और कहानी का अंतर स्पष्ट कर पाती हैं। ये हमें मुख्य पॉइंट समझना है कि जो हमें जो लिखने की जो हमारी शैली होती है, जिस तरह से हम उपन्यास को आगे बढ़ाते हैं लेखन के द्वारा, तो वो जो उपन्यास और कहानी की अलग अलग शैलियां होती हैं, तो शिल्प संबंधी भिन्नताएं ही हमको अंतर स्पष्ट करा देती हैं, किसकी, कहानी की और उपन्यास की। तो ये पॉइंट ये हो गया। आगे देखिए मित्रों, उपन्यास में एक व्यक्ति के जीवन का समग्र चित्रण होता है। जो उपन्यास होता है उसमें एक ही व्यक्ति के जीवन का चित्रण जो है किया जाता है, जबकि कहानी में किसी घटना का वर्णन किया जाता है, और जो कहानी होती है उसमें किसी घटना विशेष का ही वर्णन हमको मिलता है। आगे देखिए मित्रों, उपन्यास के अंदर अन्य कथाएं भी चलती रहती हैं। जो उपन्यास होता है उसके भीतर अन्य कथाओं का भी समावेश होता रहता है मित्रों, किंतु कहानी में ऐसा संभव नहीं है। कहानी जो लिखी जाएगी वो कहानी एक ही बिंदु को लेकर के आगे बढ़ती चली जाती है, लेकिन जो उपन्यास होता है उसमें कथा के अन्य कथाएं भी उस कथा के अंतर्गत, उपन्यास के अंतर्गत अन्य कथाएं भी उसमें चलती चली जाती हैं। जैसे किसी का हम वर्णन करने लगते हैं, किसी टॉपिक के बारे में जब लिखने लगते हैं तो उसमें एक तरह से एक दूसरे चरित्र को भी ले आते हैं, उसका भी समावेश उसमें कर देते हैं, किंतु कहानी में ऐसा संभव नहीं हो पाता है। अगला देखिए मित्रों, उपन्यास के पात्रों का अनेकानेक विशेषताएं हो सकती हैं। जो उपन्यास होता है उसके जो पात्र होते हैं, जो कैरेक्टर्स होते हैं, उनकी अनेकानेक विशेषताएं बनती हैं, किंतु कहानी में ऐसा नहीं हो सकता है। कहानी में इस प्रकार से हम नहीं देख पाते हैं मित्रों। आगे देखेंगे, उपन्यास का पात्र अपनी विविधताओं से पाठक के मन में छाया रहता है। जो उपन्यास होता है उसके जो पात्र होते हैं वो अपनी विविधताओं के कारण जो है पाठक के मन में पूरी तरह से छाए हुए दिखाई पड़ते हैं, यानी पाठक उनको भूल नहीं पाता है। जो पात्र होते हैं वो पूरी तरह से उसके दिमाग में नाचते रहते हैं। जो पाठक होता है उपन्यास जब पढ़ता है मित्रों, परंतु कहानी में ऐसा नहीं संभव है। कहानी में इस प्रकार से हम नहीं सोच पाते हैं। उपन्यास वर्णनात्मक होता है। जो उपन्यास होता है वो वर्णनात्मक होता है, एक तरह से वर्णन के रूप में हमको आगे बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है, जबकि कहानी प्रभावात्मक होती है। ये प्रभावात्मक होती है, प्रभाव को डालती हुई आगे बढ़ती है मित्रों, लेकिन उपन्यास जो है वर्णनात्मक होता है। वर्णनात्मक का मतलब किसी विशेष टॉपिक पे हम आगे जो है उसका वर्णन करते हुए चले जाते हैं, लेकिन जो कहानी होती है मित्रों, वो कहानी जो है मतलब पाठक के मन में जो कहानी होती है वो प्रभावात्मक होती है। यानी कि जो उपन्यास होगा वो वर्णनात्मक होगा, लेकिन कहानी जो होगी वो प्रभावात्मक होगी। प्रभावात्मक का मतलब होता है प्रभाव डालती हुई आगे बढ़ती है, पाठक को प्रभावित करती हुई आगे बढ़ती है। उपन्यास का पाठक उपन्यास पढ़कर धीरज धारण करता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन मित्रों, उपन्यास का जो पाठक होता है वो उपन्यास को पढ़कर के क्या धारण करता है, एक धीरज धारण करता है, उसके अंदर धैर्य बनता है, संबल बनता है मित्रों जब उसको पढ़ता जाता है। जबकि कहानी का पाठक उग्र हृदय हो जाता है, यानी जो कहानी का पाठक होता है वो उग्र हृदय हो जाता है। जैसे कहानी का जो एंड होता है मित्रों, जो कहानी का अंतिम चरण होता है, कभी कभी कहानियां दुखांत रूप से लिखी जाती है, किसमें जो है किसी दुख का वर्णन कर दिया गया, किसी हास्यास्पद व्यंग का वर्णन कर दिया गया, या प्रसन्नता का अनुभूति होती है। तो अलग अलग तरीके से इसमें समझेंगे कि जो इसका प्रभाव बनता है पाठक के ऊपर, कहानी पाठक को उग्र हृदय कर देती है। उग्र हृदय का मतलब उसका हृदय पूरी तरह से उसको जानने और समझने के पश्चात भी उग्र रहता है। जब हम कहानी को पढ़ते हैं तो कुछ देर तक हमारे, कुछ दिनों तक हमारे अंदर विचार उमगते रहते हैं कि हमने इस स्टोरी को इस तरह से पढ़ा था, लेकिन उपन्यास में जो है, उपन्यास में ऐसी बातें हमको दिखाई नहीं पड़ती हैं। यानी जबकि कहानी का पाठक उग्र हो जाता है, लेकिन उपन्यास पढ़कर धीरज धारण करता है। जब उपन्यास पढ़ लेता है मित्रों, तो उपन्यास का जो पाठक होता है, जो रीडर होता है, वो उसको पढ़ने के पश्चात एक धैर्य धारण करता है, धीरज धारण करता है। उसको ये संतुष्टि होती है कि मैंने इस स्टोरी को पढ़ा और उसमें ये चीजें हमको प्राप्त हुई। अब आप देखेंगे मित्रों, अतः न तो उपन्यास का स्थान कहानी ले सकती है और न ही कहानी का स्थान उपन्यास ले सकता है। यानी कि उपन्यास का स्थान कहानी भी नहीं ले सकती और न कहानी का स्थान उपन्यास ले सकता है। दोनों का अपना अपना अलग साहित्य की दुनिया में महत्व है। यानी साहित्य की दुनिया में, लिटरेचर वर्ल्ड में जो है मित्रों, दोनों का अलग अलग महत्व होता है, चाहे वो कहानी हो चाहे वो उपन्यास हो। एक दूसरे के ये पूरक जरूर होते हुए स्थान को नहीं ले पाते हैं कि कहानी उपन्यास का स्थान ले ले और उपन्यास कहानी का स्थान ले ले, ये संभव नहीं हो सकता है। राइटर भले ही एक होते हैं, लेकिन उनके जो शैली होती है, जो उनके लेखन की कला होती है, वो भिन्न होती है, जिससे वो एक दूसरे के स्थान से परे होते हैं मित्रों। तो ये था आपका क्वेश्चन, उपन्यास और कहानी का अंतर, जो कि स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों, पूरी ही तरह से आपको इसको समझ लेना है कि कहानी और उपन्यास में क्या अंतर मिल सकते हैं। अब आप देखेंगे मित्रों, जहां पर अंतर की बात होती है वहीं पर समानता की भी बात होती है। इस क्वेश्चन से आप टू क्वेश्चंस ले सकते हैं। इसमें आपको समानता भी कुछ बिंदुओं में दिखाई पड़ रही है, उस समानता को आप अपने हिसाब से लिखेंगे और जो अंतर दिखाई पड़ रहा है उसको आपको उस रूप में लिखना है। तो ये क्वेश्चंस आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के रूप में इस वीडियो में देना चाहा। और इसके पूर्व में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी उपलब्ध कराए गए हैं हमारे चैनल पर मित्रों, और आने वाले समय में मैं हर एक टॉपिक पे आपको वीडियो उपलब्ध कराऊंगा, जिससे आपके लिए बहुत ही आसान बनेगा BA 3rd semester. इसी के साथ मित्रों, मैं चाहूंगा कि कमेंट के रूप में आप हम तक अपनी प्रतिक्रिया को प्रेषित करें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।